Finally good news आ चुका है। जिस चीज़ों का आप कब से इंतजार कर रहे थे, ऑफिशियल मेंबर द्वारा अपडेट कर दिया गया है CA foundation result date को। मतलब ये हुआ कि अब जल्द ही आपका रिजल्ट आ जाएगा CA फाउंडेशन का। कब से आप लोग वेट कर रहे थे कि रिजल्ट कब आएगा, यूट्यूब पे भी बहुत सारा वीडियो देख रहे थे, वेबसाइट पे न्यूज़ देख रहे थे रिजल्ट डेट को लेकर के मुझसे स्टूडेंट पूछ रहे, तो फाइनली ऑफिशियल मेंबर द्वारा अपडेट कर दिया गया है रिजल्ट डेट के बारे में। अपने फैमिली मेंबर को बोलेंगे कि अपने दिल को स्ट्रांग करो, रिजल्ट के अपडेट सुन करके आप लोग डर जाते हो। पिछले वीडियो मैंने बोल दिया था कि यूट्यूब मोनेटाइजेशन मैंने ऑफ कर दिया, तो बहुत सारे फैमिली मेंबर बोल रहे थे ऑन कर दीजिए यूट्यूब मोनेटाइजेशन को। तो प्लीज़ आप लोग मेरी भी बात को समझो, मैं नहीं ऑन करूंगा। रिजल्ट रिलेटेड जितना भी वीडियो आएगा उसका यूट्यूब मोनेटाइजेशन ऑन नहीं होगा। मेरा इंटेंशन ये होता है कि मैं सबसे पहले वीडियो बना करके रिजल्ट के बारे में या कोई भी ऑफिशियल NOTIFICATION है वो सबसे पहले प्रोवाइड करूँ। और बाकी अपने फैमिली मेम्बर का इतना सारा प्यार मिल जाता है, मेरे लिए यही काफ़ी है। और आप लोग इतना टेंशन ना लो, यूट्यूब मोनेटाइजेशन ऑफ कर दिए तो मेरे साथ मेरी कृष्णा है, वो हमेशा मुझे सपोर्ट करते हैं, और साथ में आप लोगों के जैसा प्यारा फैमिली मेम्बर, तो मुझे डरने का कोई ज़रूरत ही नहीं है। और इस वीडियो में भी मोनेटाइजेशन डिसेबल कंटिन्यू रहेगा। अब चल लेते हैं ऑफिशियल न्यूज़ के तरफ। आईसीएआई के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलना पड़ेगा। सबसे पहले जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे तो ऑफिशियल ANNOUNCEMENT तो नहीं आया है आईसीएआई का आज के डेट में, बट बहुत जल्द देखने को भी मिल जाएगा, क्योंकि फाइनली गुड न्यूज आ चुका है। ऑफिशियल मेंबर के द्वारा अपडेट कर दिया गया है रिजल्ट डेट के बारे में। अपडेट बताने से पहले आप लोगों को बस सिर्फ thank you बोलना है। आप लोगों के कारण एक लाख बिरासी हजार का हम लोग का फैमिली मेंबर कंप्लीट हो गया। आप लोग चाहे तो जल्दी हम लोग का फैमिली मेंबर दो लाख भी कंप्लीट करेगा। और रिजल्ट डेट के बारे में डरो नहीं, रिलैक्स रहो, सारे स्टूडेंट हार्डवर्क किए हो, पास जरूर करोगे। और हाँ, धीरज खंडेलवाल सर जो कि सीसीएम मेंबर है, central council member of ICAI है, आईसीएआई के चेयरमैन है, उन्होंने आज के डेट में अपडेट किया है CA foundation result के बारे में। जैसे कि आप लोगों को पता है, कुछ दिन पहले उन्होंने अपडेट किया था कि प्रिडिक्शन कर रहे थे कि रिजल्ट 30 जनवरी से लेकर के 6 फरवरी 2023 तक देखने को मिल सकता है। तो आज के डेट में central council member of ICAI, ICAI के चेयरपर्सन धीरज खंडेलवाल सर ने अपडेट किए हैं कि एक्सपेक्टेड है कि CA फाउंडेशन का रिजल्ट 3 से 4 फरवरी को डिक्लेयर हो सकता है। तो मैंने आपको कल बताया भी था कि 3 जनवरी तक रिजल्ट डिक्लेयर हो सकता है। अब जल्द ही ऑफिशियल ANNOUNCEMENT आ जाएगा। बाकी जैसे ही ऑफिशियल ANNOUNCEMENT आएगा ये चैनल आपको सबसे पहले अपडेट कर देगा। CA foundation result के बाद आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा सीए इंटरमीडिएट में कैसे रजिस्ट्रेशन करना। बस लास्ट में छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिए। मेरे हार्डवर्क को अप्रिशिएट करना चाहते हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सारे स्टूडेंट को ऑल the best, आप सारे स्टूडेंट का रिजल्ट बहुत ही अच्छा है और मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।